रामू की एक लॉटरी खुल गई और लॉटरी के अंदर रामू को 10 से 12 लाख रुपए मिल गए। इतना सारा पैसा। रामू ने कहा, यार कहीं बैंक में चलते, वहां पर अमाउंट मेरा पैसा सेफ रहेगा, चोरी वोरी हो गई तो क्या करेंगे। अब बैंक में गया और बैंक में जाके बोला कि साहब मेरे पास 10 से 12 लाख रुपए है, इसको सेफ रखना है। तो बैंक वालों ने उसको दो ऑप्शन बताए कि हमारे पास दो तरीके से अकाउंट खुलते हैं। फर्स्ट है सर डिमांड डिपॉजिट, सेकंड है टाइम डिपॉजिट। रामू ने कहा मेरे को नहीं पता, डिटेल में डिस्कस कीजिए। तो कहा कि डिमांड डिपॉजिट में सर दो तरीके से अकाउंट होते हैं, एक होता है करंट अकाउंट, दूसरा होता है that is saving account. Current account और सेविंग अकाउंट। तो डिटेल में उन्होंने बताया कि करंट अकाउंट तो मोस्टली सर बिजनेसमैन यूज करते हैं, जिनका क्या होता है कि डेली ट्रांजेक्शन होता है। इसमें नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन की कोई लिमिट नहीं है, चाहे जितना ट्रांजेक्शन करो कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। कि चलो ठीक है। दूसरा कि दूसरी चीज़ ये है कि इसमें हम आपको कोई भी ब्याज, कोई भी इंटरेस्ट नहीं देंगे, कोई भी आपको इसमें इंटरेस्ट नहीं मिलता है, ठीक है। दैट इज करंट अकाउंट. और सेविंग अकाउंट, सेविंग अकाउंट वो अकाउंट है मोस्टली सैलरीड पर्सन होते हैं ना, जिनके सैलरी आते हैं, वो इस अकाउंट को यूज करते हैं, ठीक है। वो क्या करेंगे, उसमें अपना पैसा अंदर होता है, वो चाहे जब निकाल सकते हैं। डिमांड डिपॉजिट में क्या होता है, जब जरूरत हो पैसा निकाल सकते हो। तो इसमें क्या होगा कि नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन फिक्स होते हैं, उसके बाद आपके चार्ज लगता है एक्स्ट्रा कि ठीक है। सेकंड, हम आपको इंटरेस्ट भी देंगे, इस पर ब्याज भी देंगे। एट परसेंट अगर मैं सारे बैंकों की बताऊं तो टू पॉइंट सेवन जीरो से टू पॉइंट सेवन फाइव है, ठीक है। That is about the demand deposit, आपको क्लियर हो गया होगा। सेकंड आता है दैट इज टाइम डिपॉजिट, मतलब कुछ टाइम के लिए आप अपना पैसा हमारे पास रख दीजिए, टाइम लिमिट रख दीजिए कि दो साल के लिए मैं फिक्स कर रहा हूँ, दैट इज टाइम डिपॉजिट. तो इसमें भी दो होता है, RD and second one that is fixed deposit. RD that is recurring deposit. Recurring deposit में क्या होता है कि छोटे छोटे दुकानदार, इनके पास क्या होता है, एक साथ तो एक दो लाख रुपए आएंगे नहीं, उनके पास एक एक हज़ार दो दो हज़ार रुपये हर महीने का बचता है, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, बैंक के साथ rd करवा देते हैं ताकि ब्याज भी चालू खाता में जो पैसा रखवाते हैं उससे ज़्यादा मिलेगा। तो मान लो दो साल की rd करवा दी, हर महीने दो दो हज़ार रुपये इकट्ठे होंगे, तो दो साल के फोर्टी एट थाउजेंड की है, प्लस उस पर पाँच परसेंट छः परसेंट जो भी इंटरेस्ट होगा वो मिलके मैच्योरिटी पर सारा पैसा मिल जाता है। दैट इज rd का लॉजिक, क्लियर है। और सेकंड आता है that is fixed deposit. Fixed deposit क्या होती है, कम से कम सात दिन से लेकर मैक्सिमम दस साल तक होती है, सात दिन से लेकर दस साल तक होती है, that is fixed deposit. Fixed deposit में क्या होता है कि इकट्ठा अमाउंट, जैसे रामू के पास दस लाख रुपए, दस लाख रुपए में से पाँच लाख रुपए की तो बिल्कुल भी नीड नहीं पड़ेगी, तो पाँच लाख रुपए का मान लो fixed deposit करवा देता है चार साल के लिए, तो सात परसेंट का अगर एक साल का ब्याज है तो पाँच लाख का सातों पंचे पैंतीस, एक साल का पैंतीस हज़ार, अगर चार साल के लिए कराता है तो कम से कम एक लाख चालीस हज़ार उसका ब्याज मिलेगा, प्लस कंपाउंडेड हो गया डेढ़ लाख के समथिंग उसको ब्याज मिलेगा। और fixed deposit में उसने अगर चार साल की टाइमलाइन के अंदर अगर डिपॉजिट करवाई है और एक साल पहले ही अगर वो तुड़वाना चाहे उस एफडी को, उस fixed deposit को, तो उस पर जितना ब्याज कमाया उसको उस डेट तक जितना ब्याज मिला उससे एक परसेंट, एक परसेंट लेस करके उसको सारा पैसा दिया जाएगा। That is funda of fixed deposit, clear है। इसमें भी कॉलेबल नॉन कॉलेबल होता है। कॉलेबल नॉन कॉलेबल में क्या होता है, एक में तो आप एफडी fixed deposit जब जरूरत पड़े तुड़वा सकते हो, और एक वो होता है जिसमें आप तुड़वा नहीं सकते हो, उसमें point three zero point four zero ब्याज एक्स्ट्रा ज़्यादा मिल जाएगा। That is simple banking account के बारे में मैंने डिस्कस कर दिया होगा। Thank you so much. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।